succulents भी, ब्यूटीफुल भी, maditional भी। ऐसा है ये प्लांट और आप इसको देखकर पहचान ही रहे होंगे। लीव्स पर डॉट्स देखिए, कितना खूबसूरत लग रहा है। और मैं हूँ Shabnoor Ali, welcome to my channel. आज 25 दिसंबर है तो मेरे दिल की सारी दुआएं, जितनी भी खुशियां हैं वो सब आपके लिए हैं। अगर हम दवाओं से बचना चाहते हैं तो कुदरत ने पूरा इंतज़ाम कर रखा है इन maditional प्लांट्स में भी, जिनको हम अपने घर में आराम से ग्रो कर लेते हैं, फ्री में भी ग्रो कर लेते हैं। उसी तरह का ये एक पौधा है पत्थर चट्टा, जो सुनते हैं कि स्टोन्स के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। और दूसरी वैरायटी यहाँ मौजूद है, ये भी पत्थर चट्टा है, यानी कि Bryophylum. इसको अजूबा भी कहते हैं। अजूबा तो इसलिए कहते हैं कि इसकी पत्तियों से प्रोपोगेशन होता है और काफ़ी सारे प्लांट्स इन पत्तों के ज़रिए ग्रो हो जाते हैं। कितनी बार आपने वीडियोस भी देखे होंगे इस प्लांट के, और पूरी शेयरिंग की थी मैंने जब इसको ग्रो किया था। आज मैं इसको क्या दिखाने वाली हूँ, इसके फूल। प्लांट्स जब मैच्योर हो जाता है और अपने लास्ट स्टेज पर होता है तो इस तरह की ब्लूमिंग इस प्लांट में होती है और ये भी वेस्ट नहीं होते हैं, इससे भी मेडिसिन बनाई जाती है। और अगर आप पत्थर चट्टा के प्लांट पर इस तरह की ब्लूमिंग देखना चाहते हैं तो पुराना होने दीजिए पौधे को, इंशाअल्लाह ज़रूर इस तरह की ब्लूमिंग होगी, नए प्लांट पर नहीं होती है। अब ये पौधा तो ख़राब हो जाएगा अगर हम इन सारी ब्रांचेस को, बड्स को, फूलों को कट कर देते हैं तो पौधा बच सकता है, लेकिन उससे पहले आपको तैयार कर लेने हैं इसके पत्तियों से जो निकलते हैं इस तरह के न्यू प्लांट्स, बेबी प्लांट्स। और ये देखिए इसका लुक बिल्कुल फ्लावर की तरह लग रहा है। कुछ इस तरह के सक्लेंट्स होते हैं, ये देखिए अचेवीरिया की तरह लग रहा है। और मैं आपके साथ और भी सक्लेंट्स शेयर करने वाली हूँ जल्दी, अभी तो इसी के बारे में बात करते हैं। तो जो पप्स आए थे मैंने इसको जगह-जगह ग्रो कर लिए थे और ख़ाली एक पत्ता आप किसी प्लांट पर रख देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं एक पुराना पत्ता जो सड़ गल रहा था वो मैंने इस प्लांटर पर उठा कर रख दिया था और ये पप्स आसपास खाली मिट्टी के टच में आते ही रूट्स डेवलप कर गए और ये नए-नए प्लांट खुद ही बन गए, मुझे ग्रो नहीं करने पड़े हैं। Bryophylum succulents फैमिली से बिलोंग करता है और सक्लेंट्स का मतलब ही ये होता है कि ये वेल ड्रेन सॉइल में ग्रो होते हैं। पानी बहुत कम चाहिए रहता है क्योंकि इसकी स्टेम्स में, लीव्स में खुद ही पानी स्टोर करने की कैपेसिटी होती है।
और ये बंच बनते हुए वन मंथ से ओवर हो रहा है और अभी तक ये बंच बना हुआ है। मुझे इतना खूबसूरत लगता है। और जैसे जैसे ये ग्रीन था, कलर भी चेंज कर गया, रेड कलर में आ गया, पिंकिश लुक भी आता है इसका। और धीरे धीरे उन बड्स के अंदर कुछ लीव्स भी नज़र आने लगी हैं, येलो परागकण भी होते हैं और शायद सूखने के बाद इसमें बीज आए, तब आपके साथ शेयर कर लूँगी। जब तक प्लांट्स में लीव्स आ रही थी तब तक बड्स नहीं बनी थी। इसके पत्ते बहुत वज़नदार हो जाते हैं और काफ़ी बड़े भी हो जाते हैं, तो वो ज़मीन पर फैलने लगे थे, जिससे रगड़ कर ख़राब हो रहे थे। मैंने उन पत्तों को हटा दिया था और गमलों में रख दिया था ताकि उससे बेबी प्लांट बन सके। ऐसा सब कुछ बारिश में हुआ था। उसके बाद मैंने पत्ते हटा दिए तो सारी एनर्जी स्टेम्स को मिलने लगी और प्लांट पुराना भी हो गया था, तो उन स्टेम्स पर ये बड्स बन गई। अगर फ्लावरिंग करने के बाद ये प्लांट ख़राब भी हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, न्यू प्लांट्स तो बन चुके हैं। इंजॉय करते हैं तब तक इन फ्लावर्स को और इनकी खूबसूरती को। और लाइक भी करना है आपको तो प्लीज़ एक लाइक देकर जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।